जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Wisdom Education पे। आज 30 अप्रैल 2021 है। dainik Jagran के राष्ट्रीय संस्करण का कंप्लीट न्यूज़ एनालिसिस करेंगे। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पेज पे ऐसा कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है, बस ये एक न्यूज़ को आप देख सकते हैं, जानकारी के लिए देख सकते हैं। एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। एग्जाम पर्सपेक्टिव से एक इंपॉर्टेंट एडिटोरियल दिया हुआ है, वहाँ पर डिस्कस करेंगे, राइट। बाकी एक बार पढ़ सकते हैं कि किस देश से कितना हेल्प आ रहा है। कोरोना महामारी के समय में विश्व भारत की मदद कर रहा है। इसका सबसे बड़ा रीज़न है कि जब कोरोना महामारी स्टार्ट हुआ था उस समय में भारत ने विश्व की मदद किया था। आपको याद होगा हमने डिस्कस किया था कि हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन, जिसका सबसे बड़ा निर्माता भारत था, भारत ने विश्व के कई देशों को हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन की मदद की थी, स्पेशली अमेरिका की मदद की थी। उसी कारण आज अमेरिका और विश्व के अन्य देश भारत की मदद कर रहे हैं। तो यहाँ पे कुछ डाटा दिया हुआ है, कौन से देश से क्या आ रहा नहीं आ रहा है, एक बार देख सकते हैं। एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। कोरोना में दिव्यांगजनों को सरकार का साथ। चलो दिव्यांगजन पे चूंकि टॉपिक दिया हुआ है तो आज हम डिस्कस कर लेते हैं दिव्यांगजन से रिलेटेड क्या-क्या अधिनियम आया है अभी तक और सरकार ने अभी तक क्या-क्या प्रयास किए हैं। डिटेल से एनालिसिस करते हैं दिव्यांगजन टॉपिक को लेकर के। एग्जाम पर्सपेक्टिव से ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हालांकि न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं है। ये न्यूज़ जो है वो न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, ये टॉपिक दिव्यांगजन सरकार के प्रयास, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और कई बार इससे क्वेश्चन आया हुआ। तो इसी तरह से जब आप पेपर पढ़ते हैं तो जो इम्पोर्टेंट टॉपिक का जिक्र हो तो उसको अपने स्टेटिक बुक से, अपनी किताब से जाकर एक बार पढ़ लें। देखो यूनाइटेड नेशन का एक कन्वेंशन हुआ था जिस कन्वेंशन का नाम है United Nation Convention on Right of Persons with Disability. इस कन्वेंशन के अनुसार जो दिव्यांगजन की परिभाषा दिया गया है कि दिव्यांग ऐसी शारीरिक एवं मानसिक अक्षमता है जिसके चलते कोई व्यक्ति सामान्य व्यक्तियों की तरह कार्य करने में असक्षम होता है। एक व्यक्ति जब सामान्य व्यक्ति की तरह कार्य करने में शारीरिक तौर पे या मानसिक तौर पे असक्षम होता है उसे दिव्यांग कहा जाता है यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन के अनुसार। भारत में कितने दिव्यांगजन हैं? तो यूनाइटेड नेशन के रिपोर्ट के अनुसार भारत में जितने पुरुष हैं, टोटल पुरुष का 2.4% पुरुष और टोटल महिला का 2% महिला जो है दिव्यांग है, राइट। इसमें मानसिक तथा बौद्धिक दिव्यांगता और बोलने, सुनने तथा देखने संबंधी अक्षमता आदि शामिल है, राइट। अब देखो 2011 की रिपोर्ट के अनुसार देश की जनसंख्या 121 करोड़ थी और उस 121 करोड़ में 2.68 करोड़, काफ़ी बड़ा नंबर होता है, 2.68 करोड़ लोग दिव्यांग थे, जो देश की कुल जनसंख्या का 2.21% था। अब सोचो 2011 की जनगणना के अनुसार ऐसा था, 2021 की जनगणना के अनुसार ये आंकड़ा बढ़ेगा, राइट।
अब देखो दिव्यांगजन को लेकर के हमारे पास जो कानून था उस कानून का नाम है दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 1995। पहले यह कानून था 1995 और इसको 2016 में संशोधन किया गया। अब हमारे पास कानून है दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 2016। इस अधिनियम में दिव्यांगता को एक विकसित और गतिशील अवधारणा के आधार पर परिभाषित किया गया है। दिव्यता, दिव्यांगता में मौजूद सात प्रकार को बढ़ा करके 21 प्रकार कर दिया गया। यानी 1995 में जो कानून था उसमें सात प्रकार के लोगों को दिव्यांग माना जाता था और 2016 में जो कानून आया है उसमें 21 प्रकार के लोगों को दिव्यांगजन माना जाता है। एक एग्जाम्पल देता हूँ, जैसे एसिड से मान लो किसी व्यक्ति ने किसी लड़की वगैरह पर एसिड फेंक दिया, एसिड की घटना हमारे देश में काफ़ी हो गई थी, तो एसिड से जले हुए व्यक्ति चाहे पुरुष हो चाहे महिला हो उसको भी इसमें दिव्यांगजन में शामिल किया गया, जो उन्नीस सौ पंचानवे में शामिल नहीं था। आग से अगर आप झुलस जाते हैं तो उसको भी दिव्यांगजन में शामिल किया गया। पार्किंसन अगर आपको रोग है, भूलने की बीमारी है, तो उसको भी आपको दिव्यांगजन में शामिल किया गया। तो इस तरह से बहुत सारे प्रावधान किए गए हैं जो दिव्यांगजन को शामिल किया गया है। सात प्रकार के दिव्यांगजन था पहले, अब इसको 21 प्रकार के कर दिया गया। याद करना आपके लिए ज़रूरी नहीं है, बस बेसिक जानकारी आपको होना चाहिए कि एसिड पीड़िता या एसिड पीड़ित व्यक्ति को भी दिव्यांगजन में शामिल किया गया। अधिनियम के प्रावधान के तहत दिव्यांग व्यक्तियों को वित्तीय सहायता यानी फिनेंशियल हेल्प करने के लिए एक राष्ट्रीय और राज्य कोष बनाया जाएगा। अब देखो सरकार के प्रयास, सरकार एक अभियान लेकर आई थी जिसका नाम था सुगम्य भारत अभियान। क्या है सुगम्य भारत अभियान? मान लो एक बिल्डिंग है जो बीस माले की बिल्डिंग है, एक दिव्यांगजन व्यक्ति कैसे बीसवें माले पर जा सकता है, उन्नीसवें माले पर जा सकता है, तो इसके लिए हमें दिव्यांग फ्रेंडली कह सकते हो सीढ़ी बनाना होगा, दिव्यांग फ्रेंडली एलिवेटर बनाना होगा, लिफ्ट बनाना होगा। तो ये व्यवस्था करने के लिए ही अभियान लाया गया था सुगम्य भारत अभियान, जिसमें खास करके जितने सरकारी बिल्डिंग हैं उसको दिव्यांगजन के अकॉर्डिंग बनाने का टारगेट था। अब देखो आरक्षण को लेकर के, खास करके आरक्षण को लेकर के चर्चा होता है, बिहार में तो लगातार चर्चा हो रहा है दिव्यांगजन के आरक्षण को लेकर के। दिव्यांगजन का आरक्षण जो तीन परसेंट था, सरकारी नौकरियों में तीन परसेंट दिव्यांगजन का आरक्षण है, उसको बढ़ा करके चार परसेंट कर दिया गया। और जो उच्च शिक्षा संस्थान है, आईआईटी है, आईआईएम है, जेएनयू है, बीएचयू है, वहाँ पे चार परसेंट दिव्यांगजन का आरक्षण है, उसको बढ़ा करके पाँच परसेंट कर दिया गया। तो दोनों स्टेप याद रख लेना, सरकारी नौकरियों में जहाँ पहले तीन परसेंट आरक्षण था दिव्यांगजन के लिए, उसको चार परसेंट कर दिया गया है। और जहाँ पे उच्च शिक्षा में तीन परसेंट आरक्षण था, रिजर्वेशन था, सीट रिजर्वेशन जो होता है, उसको बढ़ा करके पाँच परसेंट कर दिया गया।
अब देखो एजुकेशन सेक्टर में क्या किया गया है कि 6 से 18 वर्ष तक के बच्चे के लिए निःशुल्क सुविधा की व्यवस्था किया गया। सरकार के द्वारा वित्त पोषित संस्थान में या सरकारी मान्यता प्राप्त संस्थान में समावेशी शिक्षा को दिया जाएगा। दिव्यांगजन के लिए अलग से शिक्षा व्यवस्था की जाएगी। साथ ही साथ दिव्यांगजन व्यक्तियों के लिए मुख्य आयुक्त और राज्य आयुक्त नियामक निकाय होंगे, शिकायत निवारण एजेंसियां के रूप में काम करेगी। यानी दिव्यांगजन को लेकर के जो कानून बना हुआ उसको रेगुलेट करने का काम ये लोग करेंगे, मुख्य आयुक्त और राज मुख्य राज्य आयुक्त नियामक निकाय, और दिव्यांगजन को लेकर के जो शिकायत आएगा उसको निपटाने का ये काम करेंगे। अब देखो सर्वोच्च न्यायालय ने 2020 में एक डेफिनेशन दिया है, सर्वोच्च न्यायालय ने एक सॉरी एक जजमेंट दिया है और जजमेंट में कहा गया है कि सामाजिक रूप से दिव्यांगजन पिछड़े होते हैं। दिव्यांगजन चाहे किसी भी जाति धर्म समुदाय का हो, उसको एस सी एस टी उम्मीदवार की तरह उसको लाभ मिलना चाहिए, right. I repeat the fact, Supreme Court ने कहा दिव्यांगजन किसी भी जाति धर्म समुदाय का हो, वो सामाजिक रूप से पिछड़े हुए हैं, इसलिए उसे एस सी एस टी के तरह अनुसूचित जाति और जनजाति के उम्मीदवार के समान लाभ मिलना चाहिए। तो ये बेसिक पॉइंट था जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया दिव्यांगजनों को लेकर के। देखो ये देश भर में चर्चा है, ये न्यूज़ जो है चूँकि मैं देख रहा हूँ लगातार दो तीन दिन से ट्विटर पे ट्रेंड भी कर रहा है। बेसिक बता देता हूँ ये ज़रूरी आपके लिए क्यों है, ये भी डिटेल डिस्कस करता हूँ। एक डीएम है और ये त्रिपुरा में जो है कि डीएम है, और वहाँ पे एक शादी में लगभग दस बजे के बाद एंट्री किया। त्रिपुरा में क्या है, नाइट कर्फ्यू है। नाइट कर्फ्यू है कि दस बजे के बाद जो है आ, आप समारोह वगैरह नहीं कर सकते। और ये क्या किया कि दस बजे के बाद शादी पार्टी चल रहा था, दस बजे के बाद चल रहा था, और समारोह में इन करके जो है उन्होंने समारोह को काफ़ी प्रभावित किया। पंडित जी वगैरह को थप्पड़ मारे, कई लोगों को थप्पड़ वगैरह मारा और कई लोगों को वैसे निकलवा दिया ज़बरदस्ती, मतलब एब्रप्टली इंटरप्ट किया। अब देखो दो तीन बातों को अगर आप ध्यान से देखोगे, यूपीएससी में आजकल एक टॉप पढ़ाया जाता है, एक पूरा पूरा सिलेबस होता है, जीएस पेपर फोर होता है, जो एथिक्स होता है। एथिक्स क्या होता है कि नियम है, ठीक है, उस नियम को रेगुलेट करवाने की जिम्मेदारी आपकी है, वो भी सही है, लेकिन उस नियम को रेगुलेट करवाने के लिए जो है आपके पास क्या व्यवहार होना चाहिए, ये अधिक इम्पोर्टेंट है। त्रिपुरा में ये नियम है कि दस बजे के बाद लॉकडाउन नहीं रहेगा, सही है, लेकिन इसको रेगुलेट कैसे करवाइएगा ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और इसके लिए आपको जो है सोचना पड़ेगा, मानवीय पक्ष को ध्यान में रखना पड़ेगा। एक डीएम डिक्टेटर नहीं होता, यहाँ पे इसने काफ़ी डिक्टेटर जैसा व्यवहार किया। जो भी इसके साथ काउंटर कर रहे थे, जो भी इनके साथ जो है बातचीत करने की कोशिश कर रहे थे, इनको परमिशन दिखा रहे थे कि मुझे रात में ग्यारह बजे के बाद भी जो है शादी का परमिशन मिला है कि ग्यारह बजे के बाद भी हम शादी में शामिल हो सकते हैं, और ये डीएम ऑफिस से मिला, यानी आप ही जो है एक तरह से ऑर्डर जारी किए थे। तो जो लोग इनके साथ बहस कर रहे थे उनको बोल रहे थे कि ये अरेस्ट करो। तो बेसिकली मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि अगर आप पोस्ट पे जाते हैं, कहीं आप ज्वाइन करते हैं, तो एथिकल पर्सपेक्टिव आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लोगों की भावनाओं का ध्यान रखना ये काफ़ी ज़रूरी है। नियम को इम्प्लीमेंट करवाना और साथ ही साथ लोगों की भावनाओं का ध्यान रखना दोनों ही ज़रूरी है। जैसे ये डीएम साहब हैं, इसको शादी रुकवाना था तो सबसे पहले परमिशन देख लेते हैं कि परमिशन जो है इसको क्या शादी का परमिशन मिला हुआ रात में दस बजे के बाद। दूसरी बात क्या है कि ये चेक कर लेते हैं वहाँ पे जो आ, कुछ लोगों को बुला लेते बाहर जो गार्जियन वगैरह हैं, और उनको चेक कर लेते कि क्या आपके पास परमिशन मिला है। अगर नहीं मिला है तो आप इमीडिएटली इसको बंद कीजिए, या जो गार्जियन है उसको कम से कम गिरफ्तार कर सकते थे, या बोलते कि आप जो है इतना फाइन दे दीजिए, राइट। तो इस तरह से आराम से ये इसको बंद करवा सकते थे, लेकिन इन्होंने अपने जो है डीएम होने के गुरूर को यहाँ पे दर्शाया था, जो सही नहीं है। तो अभी प्रशासन में जाएं तो प्रशासन को रेगुलेट करने के लिए पोलाइट भाषा का इस्तेमाल करें। प्रशासन जनता का सेवक होता है, जनता का मालिक नहीं होता। अब देखो, ए एल एच ध्रुव ने जहाज परीक्षण में किया क्षमताओं का प्रदर्शन। तो एक बार इसको देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ये ध्रुव हेलीकॉप्टर है, इसका परीक्षण किया गया है। अब देखो यहाँ पे ये जो न्यूज़ है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तकनीकी सबको समान बनाती है, बांटती नहीं है। तो डिजिटल सहयोग और कनेक्टिविटी को लेकर के यूनाइटेड नेशन में केंद्रीय मंत्री ने क्या प्रहार, क्या इसका सबमिट हुआ है, इसका क्या आउटपुट आया है, राइट, इसका क्या निष्कर्ष आया है, मुझे भी जानकारी नहीं है। इस न्यूज़ में कुछ खास नहीं दिया हुआ, लेकिन ऐसा कुछ अगर खास इन्फॉर्मेशन होगा तो मैं टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा या कल डिस्कस कर दूंगा। यूनाइटेड नेशन का मान लो कोई मीटिंग हुआ, उस मीटिंग का जो रिजल्ट आता है, उस मीटिंग में जो घोषणा पत्र होता है वो अधिक इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो वो मैं टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा या कल डिस्कस कर दूंगा। आप लोग जो लोग टेलीग्राम चैनल हमारा ज्वाइन नहीं किए हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Wisdom Education के नाम से टेलीग्राम चैनल है, जरूर ज्वाइन कर लें। एक बार इसको भी देख सकते हैं। देखो इस यहाँ पे बस ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट है, E S I C, E S I C काफ़ी अभी फैसिलिटीज़ दे रही है। आप देखते हो कई जगह ई एस आई सी का हॉस्पिटल है। बस यहाँ पे आपको याद रख लेना है, ई एस आई सी जो है यानी कर्मचारी राज्य बीमा निगम जो है, ये एक्ट आया था नाइनटीन फोर्टी एट का एक्ट है, लेबर मिनिस्ट्री के तहत ये काम करता है। इसका बेसिक प्रोविजन कई बार हमने डिस्कस किया, आज हम डिस्कस, डिस्कस नहीं कर रहे हैं, लेकिन आप ई एस आई सी के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको होना चाहिए। नाइनटीन फोर्टी एट के एक्ट के तहत काम करता है। किसी भी संगठन में आप जाते हैं तो आपका ई एस आई सी जो है चार्ज आपको कटता है और वो जो है आपको मेडिकल फैसिलिटी के रूप में बाद में मिल जाता है।
बाकी इस पेज पे कोई न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, बस एक नीति आयोग को चूंकि मान लो कभी भी कोई चर्चा होगा नीति आयोग को लेकर के तो एक बार ज़रूर देख लेना चाहिए। नीति आयोग ने कहा है कि निजी क्षेत्र को निभानी होगी बड़ी भूमिका, और बहुत इंपॉर्टेंट बात नीति आयोग ने कही है कि 1990 में चीन की प्रति व्यक्ति आय और भारत की प्रति व्यक्ति आय समान थी, आज चीन हमसे 5 गुना अधिक है। तो निश्चित तौर पे अब समय आ गया है कि निजी कंपनी भी बड़ी भूमिका का निर्वहन करें, राइट। बाकी नीति आयोग की वेबसाइट जरूर चेक करते रहना चाहिए आपको। D P I I T, D P I I T का वेबसाइट और नीति आयोग का वेबसाइट, दो वेबसाइट है जो कि रेगुलर आपको चेक करना चाहिए, दोनों ही भारत सरकार की वेबसाइट है। एक बार पढ़ सकते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। राइटर का कहना है कि भारत दो महामारियों से लड़ रहा है, एक तरफ से कोरोना से लड़ रहा है और दूसरी तरफ कोरोना का जो प्रचार किया जा रहा है, खास करके गलत प्रचार किया जा रहा है, वो दो चीज़ हैं, दोनों चीज़ से हम फाइट कर रहे हैं। इसको भी एक बार देख सकते हैं। देखो, कोरोना काल में सफल विदेश नीति, निश्चित तौर पर हमारी विदेश नीति सफल नहीं है। उसका दोनों ही रीजन है कि हमने विश्व के देशों को मदद पहुंचाया, 150 से अधिक देशों को हमने मेडिकल सुविधा दी और साठ से अधिक, लगभग 70 के आसपास देशों को हमने कोरोना वैक्सीन दिया। तो निश्चित तौर पे भारत की जो सॉफ्ट पावर थी वो काफ़ी बड़ी थी। हम विश्व के देशों को मदद कर रहे थे। यही कारण है कि जब आप आज हमारे पास प्रॉब्लम आया है, भारत प्रॉब्लम में घिरा हुआ है, तो विश्व के देश भारत को मदद कर रहे हैं। तो एक बार इसको पढ़ लेना। बाकी देखो, विदेश नीति के संबंध में जब भी कोट आता है, एक इम्पॉर्टेंट कोट है जो आप याद कर सकते हैं, लिख सकते हैं। अमेरिका के राष्ट्रपति निक्सन के एडवाइजर थे हेनरी किसिंजर, और हेनरी किसिंजर का एक बहुत फेमस कोट है, विदेश नीति कभी लिखना हो आपको तो कोट कर सकते हैं कि America has no permanent friend और एनिमीज ओनली इंटरेस्ट। इसका मतलब होता है कि अंतर्राष्ट्रीय संबंध में ना तो कोई अस्थायी दोस्त होता है और नो कोई अस्थायी दुश्मन होता है, बल्कि अस्थायी हित निहित होता है। बहुत फेमस स्टेटमेंट है। बाकी विदेश नीति किस तरह से भारत की बदल रही है वो अधिक इंपॉर्टेंट है, उस पर फिर कभी डिस्कस कर दूंगा। पहले भी मैंने डिस्कस किया था कि आज जैसे है कि हमारे पास दो परस्पर विरोधी देशों के साथ भी हमारा अच्छा संबंध है, जैसे मसलन फिलीपींस और इजराइल, दोनों एक दूसरे के विरोधी हैं और दोनों के साथ भारत के अच्छे संबंध हैं। मसलन ईरान और सऊदी अरब दोनों एक दूसरे के विरोधी हैं और दोनों के साथ हमारे अच्छे संबंध हैं। पहले ऐसा नहीं था। पहले जब हम विदेश नीति बनाते थे तो भारत ये ध्यान रखता था कि अगर मान लेते हैं कि हम फ़िलिस्तीन से संबंध रखेंगे तो इजराइल नाराज़ हो जाएगा, या इजराइल से संबंध रखेंगे तो फ़िलिस्तीन नाराज़ हो जाएगा। इजराइल से हम संबंध रखेंगे तो हमारी जो है अरब कंट्री नाराज़ हो जाएगी, इसलिए अरब कंट्री को हम नाराज़ नहीं कराना चाहते थे। और इजराइल के साथ संबंध बहुत समय तक भारत नहीं एस्टेब्लिश किया था, हमारा दूतावास वहाँ नहीं था। 1990 के बाद भारत ने इजराइल में अपना दूतावास वगैरह एस्टेब्लिश किया, राइट। तो आप समझो विदेश नीति काफ़ी चेंज हो रही है और क्यों चेंज हो रही है उस पर डिटेल से डिस्कस बाद में करूँगा। बहरहाल ये एक बार पढ़ लेना, बहुत अधिक इंपॉर्टेंट नहीं है। कुछ पर्सपेक्टिव दिया हुआ है कि क्यों कोरोना काल में भारत की विदेश नीति सफल हुई है, उसको लेकर के बहुत अधिक इंपॉर्टेंट नहीं है। देखो ये अधिक इंपॉर्टेंट है, इसमें दो तीन दिन पहले मैंने डिस्कस किया था। ग्राउंड वाटर जीरो हो रहा है, नीति आयोग का कंपोजिट वाटर मैनेजमेंट इंडेक्स आया था 2018 में, और उसमें कहा गया है कि ग्राउंड वाटर जो है, भूजल जो है, वो जीरो हो जाएगा 2020 तक इंडिया के 20 बड़ी सिटी में, जिसमें दिल्ली का नाम लिया गया था, जिसमें चेन्नई का नाम लिया गया, बेंगलोर का नाम लिया गया था। और लगभग दिल्ली जैसे शहर में आज ग्राउंड वाटर की कंडीशन बहुत ही ख़राब है, एक्सट्रीम ख़राब है, जीरो के बराबर ही है। तो उसके बाद सरकार जगी थी और अटल भूजल मिशन सरकार लेके आई थी, और उसका काम ही था अटल भूजल मिशन का कि ग्राउंड वाटर को इनरिच करना। तो उसी के संबंध में थोड़ा पॉइंट यहाँ पे दिया हुआ है, एक बार तो ज़रूर पढ़ें इसको। देखो ये जो न्यूज़ है, हिंद प्रशांत क्षेत्र में मजबूत सैन्य मौजूदगी बनाए रखेगा अमेरिका। इसका दो तीन पर्सपेक्टिव आप देखो। एक तो ये जो वर्ड है हिंद प्रशांत क्षेत्र, ये वर्ड ही अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हिंद प्रशांत क्षेत्र जैसे ही कहते हैं तो उसमें हिंद का इंपॉर्टेंस आ जाता है, और हिंद मतलब हो गया हिंदुस्तान का इंपॉर्टेंस आ जाता है। हालांकि हिंद हिंद महासागर को कहा जाता है, लेकिन हिंद इससे यहाँ तात्पर्य हिंद में सबसे मजबूत कंट्री है हिंदुस्तान, राइट। अब देखो ये जो वर्ड है, इस वर्ड को लेकर के चीन और रशिया आपत्ति करता है। वो बोलता है इसको आप हिंद प्रशांत क्षेत्र ना करके इसको आप कहें एशिया प्रशांत क्षेत्र, राइट। एशिया प्रशांत क्षेत्र कहने से क्या होगा कि उसमें जो है एशिया में सबसे मजबूत कंट्री है चाइना, तो चाइना की भूमिका बड़ी हो जाती है। जैसे अमेरिका मान लो इस क्षेत्र को, हिंद प्रशांत क्षेत्र को एशिया प्रशांत क्षेत्र कहना शुरू करे तो उसमें चीन की भूमिका बढ़ जाएगी। लेकिन हिंद प्रशांत क्षेत्र कह रहा है, इसका मतलब भारत की भूमिका आ रही है, अधिक है। तो इसी को लेकर के क्वाड जो है एस्टेब्लिश किया गया था। क्वाड को एस्टेब्लिश करने का मेन मकसद था कि हिंद प्रशांत क्षेत्र को संतुलित करना, राइट। अब देखो ये न्यूज़ क्यों दिया हुआ, उसका रीज़न है कि 2000 ये अफगानिस्तान से सेना वापस जा रही है, अमेरिका की सेना वापस जा रही है। तो ऐसी कंडीशन में भी अमेरिका का कहना है कि सैन्य मजबूती बनाए रखेगा हिंद प्रशांत क्षेत्र में, अफगानिस्तान से वापस उसकी सेना जा रही है इसके बावजूद भी। तो एक बार इस रूप में पढ़ सकते हैं। बाकी क्वाड के बारे में कई बार हमने डिस्कस किया है तो उस पर डिस्कस नहीं करेंगे आज।
एक बार इसको भी पढ़ना। देखो ये पहले भी हमने डिस्कस किया था कि स्पेस स्टेशन जो है, आईएसए जो है, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन आईएसएस, ये अपना खुद का बना रहा है। कौन? चीन बना रहा है। चीन अपना खुद का अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन बना रहा है। और देखो यहाँ पे पॉल्यूशन को लेकर के डिस्कस किया गया। ब्रिटेन की यूनिवर्सिटी ने 2005 से लेकर 18 तक के आंकड़े के आधार पर पॉल्यूशन के बारे में डिस्कस किया है। बस एक दो यहाँ पे इंपॉर्टेंट कोटेशन है जो कभी आप लिख सकते हैं कि डब्ल्यू एच ओ के रिपोर्ट के अनुसार प्रत्येक वर्ष वायु प्रदूषण के कारण 42 लाख लोगों की जान चली जाती है। तो ये कहीं जब आपको पॉल्यूशन के बारे में लिखना हो, पॉल्यूशन किस तरह से हेल्थ को प्रभावित करती है ये लिखना हो तो आप लिख सकते हैं। इस कोट को कहीं जाकर के कॉपी वगैरह में लिख लें। विश्व हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार, विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार प्रत्येक वर्ष पॉल्यूशन के कारण, खास करके वायु पॉल्यूशन के कारण 42 लाख लोगों की मृत्यु हो जाती है, राइट। चलिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much. Please do like share and subscribe.